यह कहानी एक जहाज की जो समंदर के बीच में खराब हो गया। जहाज के कैप्टन ने अनाउंस किया कि हम सभी को अपनी जान बचानी होगी, जहाज डूबने वाला है। लाइफ बोट पर चढ़ने की लोगों में होड़ लग गई। एक के बाद एक लोग अपनी जान बचाते हुए वहां से निकल रहे थे। आखिरी में एक लाइफ बोट बची थी, लेकिन जाने वाले दो थे, पति और पत्नी। पति ने अपनी पत्नी को वहीं जहाज पर धक्का दिया और खुद कूद गया। जहाज डूब गया और डूबते हुए जब वह महिला डूब रही थी समंदर में तो चिल्लाई, अपने पति से कुछ कहने लगी। सोचिए उसने क्या कहा होगा। उसने कहा था, हमारी संतान का ख्याल रखना। पति किनारे पर आया और उनके घर में छोटी बच्ची थी, उसका पालन पोषण किया। बच्ची बड़ी हुई, उसका विवाह करवा दिया। पति की भी समय के चक्र में मौत हो गई। बेटी को जीवन भर लगता रहा कि पापा ने मम्मी को क्यों नहीं बचाया। एक दिन वह घर की साफ सफाई कर रही थी तो उसे अलमारी में पिताजी की डायरी मिली, जिसके आखिरी पेज पर लिखा था कि मैं तुम्हारे साथ समंदर में समा जाना चाहता था, लेकिन मुझे अपनी संतान का ख्याल आया और मुझे ख्याल आया कि तुम गंभीर बीमारी से ग्रस्त हो, तुम्हारी जान कुछ दिनों में चली जाएगी, बच्ची को कौन संभालेगा, इसलिए मैं इतना कठोर निर्णय लेकर के जान बचाकर वहां से निकल लिया। लेकिन यकीन मानो, मेरे लिए तुम्हारे बिना इस जीवन का अर्थ नहीं है। बच्ची की आंखों में आंसू थे, क्योंकि वह जीवन भर अपने पिता को जज करती रह गई। इस लाइफ में कई सारी चीजें सही गलत से ऊपर होती हैं, बहुत जटिल होती हैं। लोगों की बातों को जाने बिना रिएक्ट करना बंद कीजिए, लोगों को जज मत कीजिए, प्यार कीजिए।